हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे khurma, जिसे हम belgrami भी कहते हैं। ऐसी मिठाई जिसे देखकर किसका जी नहीं ललचेगा। सिर्फ चीनी और छेना से बनी हुई यह मिठाई अत्यंत लाजवाब होती है, जिसे खाकर आप झूम ज़रूर जाएँगे। यह देखिए कैसे यह अंदर तक पकी हुई है और अंदर से रस भरी हुई। इसे खाकर आप वाह तो ज़रूर कहेंगे। और ये जो मिठाई है belgrami, ये Bihar में बहुत मिलती है। हर जगह ये मिठाई वहाँ मिल जाएगी और बहुत टेस्टी लगती है। तो एक बार ज़रूर आप लोग बनाइएगा। अगर एक बार ये मिठाई आप खाए होंगे तो देखकर मन में ज़रूर लगता होगा कि मैं इसे अभी ही खा लूँ। तो अगर आप नहीं खाए हैं तो ज़रूर इसे बनाइएगा और खाइएगा, क्योंकि बहुत ही टेस्टी ये मिठाई होती है। और ये सिर्फ इसमें कुछ नहीं, बस चीनी और छेना से बना हुआ है। तो चलिए देरी किस बात की, हम लोग बनाना शुरू करते हैं। ये बनाना बहुत ही आसान है। और यदि मेरा ये रेसिपी अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा कि ये मेरा रेसिपी आपको कैसी लगी। तो चलिए बनाते हैं। अभी रक्षाबंधन भी आने वाला है, आप अपने हाथों से ये मिठाई बनाइए और अपने भाइयों को खिलाइए। belgrami बनाने के लिए मैंने यहाँ लिया है दो लीटर ये फुल क्रीम दूध है और इसे हम लोग एक बर्तन में डालकर इसे लगातार चलाते हुए उबालेंगे। इस तरह से लगातार चलाएँगे ताकि जो भी मलाई इसमें आए वो मिल जाए। तो इसे लगातार चलाते हुए हम लोग पकाएँगे दूध को। अब ये देखिए दूध उबल गया है। अब इसमें हम लोग नींबू नहीं डालेंगे, इसमें दो चम्मच विनेगर डालेंगे और उस जितना विनेगर डालेंगे उतना ही इसमें पानी डालेंगे। पानी और विनेगर मिलाकर दूध को फाड़ने से दूध का छेना जो बनेगा वो बहुत सॉफ्ट होगा। अब इसमें मिला देंगे। गैस को ऑफ कर देंगे क्योंकि ये धीरे-धीरे अपने ही फट जाएगा दूध।
इसे लगातार चलाते हुए धीरे धीरे चलाएँगे तो ये खुद ब खुद पानी छोड़ देगा। ये देखिए, दूध जो है वो अच्छे से फट गया है। क्योंकि ये देखिए पानी अलग हो गया है और छेना अलग हो गया है। अब इसे एक कपड़े में इसे छान लेंगे। मोटा कपड़ा नहीं, इस तरह से पतला कपड़ा लेंगे और इसमें छेना को डालेंगे धीरे धीरे करके, क्योंकि ये गरम है, हाथ पर पड़े नहीं, इसलिए आराम से धीरे धीरे इसे पानी निकालेंगे इसका। कपड़ा में छेना आ गया। अब इसे चारों तरफ से निकाल कर कपड़े को उठाएँगे आराम से। ये देखिए कितना इसका पानी निकल गया है। अभी बहुत गर्म है, इसीलिए इस तरह से थोड़ा देर इसको इसी तरह टांग कर रखेंगे। अब धीरे धीरे इसको निचोड़ेंगे ताकि सारा पानी निकल जाए। हाथों से घुमा घुमा कर इसे छोड़ देंगे थोड़ा देर के लिए, एक घंटा उसे छोड़ देंगे। अब चलिए चाशनी बना लेते हैं। ये दो कटोरी चीनी डाले हैं, एक कटोरी पानी और दो कटोरी चीनी डाले हैं। दो कटोरी चीनी लगभग 500 ग्राम चीनी का चाशनी बना, बनाएँगे। अब ये है चार रीठा। रीठा को चार घंटे के लिए भिगो कर पहले ही रख दी थी। ये देखिए हो गया है एक घंटा। ये देखिए कितना अच्छा पनीर निकला है, कसा हुआ है पूरा छेना। इसी तरह पनीर चाहिए था। अब इसे बड़े-बड़े टुकड़ों में काट लेंगे पनीर को, इतना बड़ा-बड़ा, छोटा-छोटा नहीं काटेंगे, बड़े ही साइज में छेना को काटेंगे। ये देखिए चाशनी, चाशनी जो है चीनी डालने के बाद तीन मिनट इसे हाई फ्लेम पर उबालेंगे, बस तीन मिनट, उससे ज़्यादा नहीं। उसके बाद से इसमें पनीर के टुकड़ों को डाल देंगे और इसे अच्छी तरह से चलाएंगे, क्योंकि ये इसी में पकने वाला है, गाढ़ा नहीं होना चाहिए चाशनी। ये है रीठा का पानी। अब इसमें रीठा का पानी डाल देंगे जित क्योंकि रीठा का पानी डालने से झाग बनता है और झाग जो है ये पूरे कढ़ाई को ढक लेगा तो पनीर जो है वो कड़क नहीं होगा और पकेगा भी अच्छा से। ये देखिए झाग बनना शुरू हो गया है। अब बस इसी में ये पनीर पकेगा। ये देखिए रीठा का पानी डालते ही कैसे झाग बनने लगा। और जो चाशनी है वो गाढ़ा नहीं होना चाहिए, नहीं तो पनीर कड़क हो जाएगा। गैस का फ्लेम मीडियम ही रखेंगे। ये देखिए धीरे धीरे पनीर में कलर आने लगा है और जो चाशनी है वो भी ज़्यादा गाढ़ा नहीं है। यदि आपको लगे कि चाशनी गाढ़ा हो रहा है तो उसमें थोड़ा सा पानी डाल दीजिएगा। ये देखिए कलर धीरे धीरे कैसे चेंज होते जा रहा है। ये सचमुच खाने में बहुत टेस्टी लगता है। ये देखिए बहुत टेस्टी लगता है। एक बार ज़रूर आप लोग ट्राई कीजिएगा इसे बनाने का। और जो लोग इसे खाए होंगे उसके मुंह में तो ज़रूर पानी आ रहा होगा कि ये देखिए लग रहा है कि चाशनी गाढ़ा हो रहा है तो इसमें थोड़ा सा मैं पानी डाल दी। बहुत ज़्यादा नहीं, बस चाशनी जो है उसे गाढ़ा नहीं होने देना है। अब बस ये बन कर तैयार हो जाएगा बस दो मिनट में। पानी डालने के बाद गैस को हाई कर दीजिएगा। कर देने से ये झाग फिर से वापस बनने लगता है। उसके बाद से गैस का फ्लेम लो कर देंगे। यदि आप हलवाई जैसे बनाता है, अगर वैसा बनाना चाहते हैं तो रीठा ज़रूर डालिएगा। रीठा का पानी डालने से जो झाग बनता है उससे ये बहुत ही सॉफ्ट बन जाता है और अंदर से जूसी हो जाता है। तो रीठा का पानी ज़रूर डालिएगा। लीजिए, मिठाई बनकर तैयार है। अब रक्षाबंधन में आप अपने हाथों से बनाइए और खिलाइए।
अब इसे एक और इसमें खास क्या है, जब जब गैस को ऑफ़ कीजिएगा तो कढ़ाई में ही इसे ठंडा करना है। इसे चला चला कर ठंडा करेंगे और नहीं तो कढ़ाई में छोड़ देंगे तो वो कड़क हो जाएगा। अब इसे एक प्लेट में निकाल कर ये ठंडा हो गया है, अब इसे खाइए। ये देखिए कितना सुंदर और टेस्टी बनकर मिठाई तैयार है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा कि मेरा ये रेसिपी आपको कैसी लगी। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए रेसिपी के साथ। रक्षाबंधन में इसे ज़रूर बनाइए।